जय माता दी दोस्तों, मेरा नाम है दीप्ति, आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ कि कलश स्थापना की विधि क्या है और घट स्थापना का मुहूर्त क्या है इस चैत्र नवरात्रि के लिए। तो ये पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता रही हूँ कि कलश की स्थापना में कैसे करना चाहिए। यहाँ पर हमें एक कलश लेना है। यहाँ पर आप कोई भी कलश ले सकते हैं, मिट्टी का भी हो सकता है या फिर तांबे का या पीतल का। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने पानी से जल से भर लिया है। इसमें थोड़ा सा गंगा जल जरूर जरूर डालें, अवश्य डालें। थोड़े से अक्षय चावल डालेंगे और हम कुछ सिक्के डाल देंगे। हल्दी के गांठ भी हम डाल सकते हैं इसमें। और एक नारियल हम ऊपर से रखेंगे। पान के पत्ते का गुच्छा चाहिए जिसमें पाँच या सात पत्ते हों। पान के और आम के पत्ते आप यूज़ कर सकते हैं। आम के पत्ते बहुत ही शुभ माने जाते हैं, तो आम के पत्ते आप ज़रूर इसको लगाएं। और यहाँ पर हम स्वास्तिक बना लेंगे हमारे कलश पर और उसके ऊपर हमें नारियल रखना है। नारियल का जो मुख है वो ध्यान रखें ऊपर की तरफ होना चाहिए और उसको एक लाल कपड़े से हम बांध देंगे कलावे की सहायता से। और थोड़े से अक्षर, थोड़े से चावल हम छिड़क देंगे। माता रानी के हमें दाईं तरफ रखना है कलश। कलश के नीचे भी थोड़े से हम चावल रख देंगे और फिर कलश को रखेंगे। अगर आपकी चौकी, आपका पटा बड़ा है तो आप पटे के ऊपर ही कलश रख सकते हैं और कुछ लोग जो जवारे रखते हैं उस पर ही कलश रखते हैं, पर आप अलग से भी रख सकते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ कलश स्थापना का शुभ मुहूर्त क्या है। दो अप्रैल को सुबह प्रातःकाल छः बज के दस मिनट से आठ इकतीस मिनट तक आपका ये कलश की स्थापना का मुहूर्त है। घट स्थापना का अभिजीत जो मुहूर्त है, अभिजीत मुहूर्त, वो दोपहर में बारह बजे से साढ़े बारह बजे तक है, बारह पचास मिनट तक है। तो आप अपने हिसाब से आप कर सकते हैं आपको किस समय करना है, क्योंकि घट स्थापना का जो मुहूर्त होता है वो बारह बजे से है। तो इस प्रकार आप ध्यान रखें कि आपको पहले से पूरी तैयारियां कर लेनी है। पूरी पूजा विधि मैंने आप लोगों के साथ पहले ही शेयर करी है, तो वो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। और आप लोगों ने वो वीडियो बहुत पसंद की थी, उसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और जवारे हमें कैसे बोना है इसकी विधि मैंने कल ही शेयर करी है ये पूरी वीडियो, तो आप उसको भी देख सकते हैं और आप अपने हिसाब से इसको बनाकर तैयार कर सकते हैं। सच्चे मन से, शुद्ध मन से आपको ये पूरी पूजा करनी होती है। आप माता रानी को अपने घर पर बुला रही हैं तो आपका दिल खुला होना चाहिए। माता रानी को क्या-क्या पसंद है वो सभी चीज़ें पहले से तैयारी कर लें और आप उनको लेकर आएँ। लाल फूल, लाल चुनरी, लाल श्रृंगार माता रानी को बहुत प्रिय होता है। माता रानी का प्रिय भोग जो होता है वो हलवा पूरी और चने होते हैं, काले चने, और उसकी रेसिपी भी मेरे चैनल पर डली हुई है, तो वो भी आप देख सकते हैं। माता रानी को आप बहुत सच्चे मन से मनाएंगे तो वो छोटे रूप में भी, छोटी चीज़ों से भी प्रसन्न हो जाती हैं। और आप दुर्गा सप्तशती का पाठ भी अवश्य करें और जब पूरी पूजा आपकी हो जाए, माता रानी को सारा सामान चढ़ाएं, फल और मेवे, धूप, दीप, कपूर की आरती अवश्य करें। घी की बाती वाली आरती करने के बाद कपूर की आरती भी करें और माता रानी को हर चीज़ आप बहुत ही अच्छी तरीके से इत्र लगाएं, सुगंधित फूल रखें माता रानी के चारों तरफ बहुत ही सुंदर आप डेकोरेशन करें और माता रानी बहुत प्रसन्न होती है। और नवरात्रि में हमें हवन कैसे करना चाहिए वो भी अभी जल्दी ही मैं आप लोगों के साथ वीडियो शेयर करने वाली हूँ, तो वो आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ें क्या होती हैं हवन में डालने के लिए और उसकी विधि क्या होती है, शुरुआत से अंत तक हमें कैसे हवन करना चाहिए नवरात्रि में। नवरात्रि की नौ दिन आप लगातार हर दिन भी हवन कर सकते हैं, पर अष्टमी नवमी के दिन जरूर हवन करना चाहिए। अगर आपके यहाँ अष्टमी पुजती है तो अष्टमी को हवन कीजिए, नवमी पुजती है तो नवमी को। तो पूरी विधि मैं आपको बताऊंगी हवन कैसे करना चाहिए, क्या सही तरीका होता है हवन करने का, तो वो वीडियो आप ज़रूर देख लीजिएगा, तो आपको आइडिया हो जाएगा और कोई भी गलती आप नहीं करेंगे, क्योंकि भगवान का जो भोग होता है वो हवन के द्वारा ही उन, उन तक पहुंचता है, इसलिए वो गलती आपको नहीं करना है। तो ऐसे आपको पूरी पूजा करना है। ये पूरी पूजा मैं पहले ही शेयर कर चुकी हूँ, ये छोटी सी क्लिप दिखा रही हूँ आपको जिससे थोड़ा सा आइडिया हो जाए। आप सर्च भी कर सकते हैं navratri puja vidhi बाय दीप्ति पंडा, आपको मिल जाएगी आसानी से। और कपूर की आरती करने के बाद वो कपूर आप सब जगह पर अपने घर पर भी फैला दें, जिससे कि कोई भी नेगेटिव एनर्जी, नेगेटिव वातावरण आपके घर में ना हो और वास्तु दोष तो कभी ना हो। तो इस तरीके से आपको पूरी पूजा आराधना करनी चाहिए माता रानी की। और आपके जो प्रिय भोग है उसकी वीडियो भी मैं अलग से आपके लिए बना दूंगी कि माता रानी को सबसे ज़्यादा पसंद क्या होता है, हर दिन के हिसाब से आपको कौन सा प्रसाद लगाना चाहिए और नवरात्रि में कौन-कौन सी पूजा की सामग्री होती है वो भी मैंने कल ही वीडियो शेयर करी, वो भी आप लोगों ने बहुत पसंद करी है। बहुत कम समय में बहुत अच्छे व्यूज़ आए हैं, उसमें आप लोगों का ही सहयोग है, आप लोगों का सपोर्ट है मेरे लिए, तो आप उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो आज का ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ। मेरे सारे वीडियोज़ को चेकआउट जरूर कर लीजिए। धन्यवाद।